हेलो फ्रेंड्स, मैं vijaysir आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके इस इंग्लिश के चैनल में। आज से आपका एक नया जो है सेशन स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें आपको स्पोकन के सेंटेंस प्रोवाइड किए जाएंगे और एक सेंटेंस आपको एक स्ट्रक्चर दिया जाएगा, जिस स्ट्रक्चर के माध्यम से आप कई सेंटेंस को बोल सकते हैं और आप स्पोकन में इसको यूज करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आज का हमने जो पार्ट लिया हुआ है, जो भी वर्ड लिया हुआ है, वह fond of को हमने लिया हुआ है। और fond of का यूज करके आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको किसी चीज़ का शौक़ है तो आप शौक़ है या आप शौकीन हैं, शौकीन हैं या शौकीन हूँ या शौकीन था, इस प्रकार से आएगा। जैसे मुझे गाना गाने का शौक़ है या मैं गाना गाने का शौकीन हूँ, इस तरीके से कई सेंटेंस आप बना सकते हैं और बोल सकते हैं। इसके लिए आपको एक स्ट्रक्चर की आवश्यकता होती है जो मैं आपको दे रहा हूँ आज यहाँ पे। सबसे पहले आप सब्जेक्ट यूज करेंगे, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद में वर्ब बी, वर्ब बी क्या होता है, is am are was were. According to subject आप is am are was were लगाएंगे। प्रेजेंट है तो is M R, past है तो वाज या वर लगाएंगे। Then आपको यूज करना है fond of, ठीक है, जिसका आप यूज करना है fond of का लगा करके। उसके बाद आप जीरेंट का यूज करेंगे। जीरेंट का मतलब होता है जो आपका we four होता है, यानी वर्ब है तो उसमें हम I N G लगाते हैं, ठीक है, या समथिंग या कुछ और आ रहा है जिस चीज़ के आप शौकीन हैं उसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए हम कुछ सेंटेंसेस को देखते हैं। चलिए देखिए बहन, तो यहाँ कह रहा है कि मुझे फिल्म देखने का शौक़ है, ठीक है। इस प्रकार से मुझे फिल्म देखने का शौक़ है तो मुझे क्या हो जाएगा आई, और आई के साथ में I am, अब लगाना है आपको fond of, I am fond of. अब देखिए देखने का शौक़ है, ठीक है, देखने का वॉच होता है, लेकिन आपको जीरेंड यूज करना है, यानी I N G वाला फॉर्म यूज करना है। तो I am fond of watching film का movies, I am fond of watching movies, ठीक है ना। दूसरा देखिए करा मैं क्रिकेट खेलने का शौकीन हूँ, तो I am fond of playing cricket, ठीक है। इस प्रकार से एक स्ट्रक्चर से आप कई सेंटेंस बना सकते हैं और बोल सकते हैं, ठीक है। I am fond of watching movies, I am fond of playing cricket, मुझे क्रिकेट खेलने का शौक है। I am fond of playing chess, मुझे चेस खेलने का शौक है। I am fond of playing hockey, मुझे हॉकी खेलने का शौक है। इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। उसे अखबार पढ़ने का शौक है, he is fond of reading newspaper. मुझे अंग्रेजी बोलने का शौक है, तो I am fond of speaking English, ठीक है। और कुछ एग्जाम्पल्स हम देखते हैं।
देखिए कह उसे अनजान लोगों से बात करने का शौक है तो उसे का ही और ही के साथ में is use होता है, उसके बाद लगाएँगे fond of, he is fond of. उसके बाद आपका जीरेंड वर्ब में आईएनजी जो होता है, तो बात करने का टॉकिंग, तो और अजनबी लोगों का हो जाएगा टू द स्ट्रेंजर, तो he is fond of talking to strangers. अगला कह रहा है उन्हें यात्रा करने का शौक नहीं है। अगर फ्रेंड्स वाक्य में नहीं का यूज होता है तो उसे हम जो वर्ब बी होता है उसी के बाद यूज करते हैं, तो they are not fond of travelling, ठीक है, they are not fond of travelling, उसे यात्रा करने का शौकीन नहीं है, ठीक है। मुझे किताब पढ़ने का शौक है तो I am fond of reading books, ठीक है। मुझे नॉवेल्स पढ़ने का शौक है, I am fond of reading novels. मुझे पढ़ाने का शौक है तो I am fond of teaching. मुझे गाना गाने का शौक है, I am fond of singing. इस प्रकार से आप कई सेंटेंस को बोल सकते हैं। क्या मुझे नई नई जगह देखने का शौक है तो I am fond of visiting new places. तो फ्रेंड्स आप fond of का यूज करके आप कई सेंटेंस को बोल सकते हैं। इस प्रकार के तमाम आपको स्ट्रक्चर दिया जाएगा और आपको उससे एग्जाम्पल कुछ दिए जाएंगे जिसको देख करके आप समझ करके तमाम सेंटेंस को सीख सकते हैं और बोल सकते हैं। मुझे होप है कि आपको यह वीडियो अवश्य पसंद में आएगा और आप इस fond of का जो आपको स्ट्रक्चर दिया गया है इसका यूज करके आप बहुत सारे सेंटेंस को बोलेंगे और सीखेंगे। Thanks all of you. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप लोग इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको इस वीडियो में या इस चैनल में आपको इस प्रकार के कई सेंटेंस आपको स्ट्रक्चर बेस में मिलेंगे। Thanks all of you.